डेली कनेडियन न्यूज बुलिटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली अट्रैक टीवी मैं हूँ कौकिप फारू की सबसे पहले शामल करेंगे नियून्स हैडलाइन कैनाड़ के डेप्टी वजीर आजम की जैसन कैनी से मुलाकात सूबे और विफाक में तालुकात मजबूत करने की कोशिश महौल में कारवन डाय ऑक्साइड की सता में खतनाक हद तक इज़ाफा रिपोर्ट के मताबक कैनाड़ को एकदामात पर नजलिसानी की जरूरत होगी ऑंटेरियो के फिरमें डाग पोर्ड ने कहा कि वो ओटावा और प्रेवरी सूबो के माबें तनाओ को खतम करने की पूरी कोशिशें कर रहे हैं कैनेडियन रेल वर्कर्स की हरताल के सबब मुल्की सबसे बड़ी खात कमपनी मुटासर कैनेडा की विजारत जर्रात ने कैनेडियन रेल वर्कर्स से मुझाकरात का मुटालबा कर दिया अमरीकी सदर डॉनल्ल्ड टॉम्प से शदीद तनासे के बाद अमरीकी बहरिया के सरवरा रिचर्ड स्पेंसर को उफ़दे से फारिख कर लिया गया अमरीकी सदर डॉनल्ड टॉम्प के सिदार्पी महल वाइट हा Beautiful Life में भी Christmas के मुनास्पत से Christmas tree पुचा दिया गया है इरानी पासदराने इंकलाब के सर बनाने अमरीका और इसके इत्हादियों को रेड लाइन उबूर करने की सूरत में बरबाद करने की धम की देती हैड लाइंस आपने जौनी खबरों की तफसील शामल करेंगे स्प्रेक के बाद कर दो करेंगे स्प्रेक का बाद करने की दो में बाद कर दोफित्व कर सकते हैं are you concerned about your future? we invite you to consider option Canada I'm a former Canadian immigration officer and a senior case analyst and I've served the Canadian government for 16 years I provide accurate assessment on every case and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Swami Kashi Guru Ji का कहना है कि वो आपकी तमान समस्याओं का हल जानते हैं. Swami Kashi Guru Ji is a specialist in bringing back your loved ones. He is specialized to sort out generation curses and any problem within 48 hours. आपके depression, family, court problems और बेशुमार मसाइल के हलका दावा करते हैं. Swami Kashi Guru Ji से राप्ता कीजिए 647-765-6311. 647-765-6311. Address 565 Markham Road, Scarborough. Canada से खबर शामिल करेंगे. आपको बताएं, Canada की डेप्टी वजीर आजम क्रिस्टिया फ्रीलेंट से अलबर्टा के प्रिमियर जैसन कैनी ने मुलाकात की है. जबके उन्होंने चन्ड रोज गबल सस्केचुवान के प्रिमियर से भी मुलाकात की थी. केनी से मुलाकात से कबल फ्रीलेंट का कैना था कि वजीर आजम ठीक कहते हैं कि तालुकात के हवाले से चैलेंजिस का सामना है. इंतखाबात में हमें अलबर्टा से सक्थ पेगाम मिला जिसकी वज़़ा से मैं यहां आई. फ्रीलेंट और उनकी हुकूमत को केनी की जवानिप से तनकीत का सामना करना पड़ा था जब उन्होंने विफाकी हुकूमत से चन अहम उमूर पर तवज़़ा देने का मतालबा किया था. मुलाकात के हवाले से कैनी का कैना था कि अलबर्टन्स को एक मुनासिब मुहाइदे की उमीद है जबके इस सलसले में हम मुस्बत कुफटगू कर सकते हैं. कैनी ने ये भी कहा कि वो ट्रांस माउंटेन पाइपलाइन की तौसी को मुकररा तारीख तक मुकमल करने की जमाना चाहते हैं. इस लाइन से अलबर्टा का तेन मगर्बी साहिल और वहां से बैरूने मुलक मंडियों तक जाएगा. कुछ बात कर लेते हैं, वर्ल्ड मेटरोलाजिकल और्गनाईजेशन की जान इपसे जारी अदाद और शुमार के मताबिक कैनीडा को एक बार फिर से महौलियाती आलूद की सिनमत ने किये जाने वाले अपने अगदामाद पर नजरे सानी करना होगी. मजी चानते हैं इस रिपोर्ट में. कुछ बात कर लेते हैं, मुकामी चैनल को दिये गए एक इंटर्वियू में, फोर्ट का कहना था कि मेरे तमाम प्रेमियर्स के साथ अच्छे तालुकात हैं, सूबों में तनाओं कम करने के लिए कोश्वा हैं, मजी चानते हैं सिर्फ पोर्ट में. उन्टेरियो के प्रेमियर्ड जॉग फोर्ट ने कहा है कि वो ओटावा और फ्रेरेडी सूबों के मामें तनाओं को खतम करने की पूरी कोशिश करने हैं. मुकामी चैनल को दिये गए एक इंट्रिव में पोर्ट के कहना था कि मेरे तमाम फिर्मियर्ड के साथ अच्छे तालुकात हैं. पूर्ट के कहना था कि वो ओलबाटा और सस्केच्वान के मौामलात को समझते हैं जहां विफाकी लिबरल्स एक भी रुखने पार्लिमेंट के इन्तिखाब करने में नकाम रहे हैं. पूर्ट ने खबरदार के के कैनेड़ा के कान्फरिडरेशन में होने वाली तबदीलियों से आलमी सता पर इस मुल्क को तकलीफ पहुँच सकती है. जहां मुमकिना सर्मायकार कैनेड़ा के अंदर मौजूद तनाओं को गर्यकीनी सूरतिहाल का जरिया समझ सकते हैं. और उसके नतीजे में वो कहीं और खर्च करना चाहते हैं. उनका कहना था कि हमारे सूबों में जितने भी इखतलाप हो लेकिन दुनिया को हमें मुझबत पैगाम भेजना है. उनका कहना था कि बीगियर प्रेमिर्स के साथ मीटिंग में दुनिया भर में इत्धात का पैगाम भेजेंगे. केनेड़ा से खबर शामल कर लेते हैं. आपको बताएं केनेड़ा की वजीर जरात केनेडियन नैशनल रेलवे के मुलाजमीन से मुझाकरात पर जोर दे रही हैं कि वो हरताल को खत्म करें जिसका असर किसानों पर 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 रहा है. केनेड़ा की वजीर जरात केनेडियन नैशनल रेलवे मुलाजमीन से मुझाकरात पर जोर दे रही हैं कि वो हरताल को खत्म करें जिसका असर किसानों पर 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 रहा है. बीबो ने कहा कि वो विफाकी हुकुमत मुझाकरात के अमल पर यकीन रखती हैं और दोनों फारीकों को समझोता करने पर जोर दे रही है. उनका कहना है कि यहर मसले का बहतरीन हल है. रेलवे मुलाजमीन की हरताल के सबब खाद बनाने की सबसे बड़ी कमपनी ने अपनी पोटाश की कान को बन करने का भी अलाम किया है. बीबो की जानब से हुकुमती फैसे से मुतालिक यकीनी वक्त पराहम नहीं किया गया है. ताहम उनका कहना है कि तमाम आमला को बगौर देख रही हैं. उन्हों ने कहा कि वो अपने साथियों को इस बारे में मालूमा जारी कर रही है कि इस हरताल से जरात के शुब को किस तरह मुतासर किया जा रहा है. हर आप्शन हमेशा टेबल पर रहता है लेकिन फिलहाल हम उमीद करते हैं कि दोनों फरिकों में महाइदा हो जाएगा. अमरिकी वजीर दिफ़ा मार्क ESPR ने राख मे तायोनात फाजी अफसर के टनाज़े और अमरिकी सदर से मुखाइघी सर वर बहरी सरवरार रिचर्ड स्पनसर को इहँदे से हटा दिया. मुझी चानते हैं सिर्पोर्ट में अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रॉम्प से शदीद तनाज़ के बाद अमरीकी बहरिया के सरबरा रिचर्ड इस्पेंसर को ओधे से फारिख कर दिया गया तफसिला के मताबिक अमरीकी नेवी के अफसर एड़ वर्ड गैलकर की एक तस्वीर सामने आई थी जिसमें वो दाईश के हलाक शुद्द पसंद के साथ खड़े थे जिसके बाद ट्रॉम्प और नेवी सरबरा के दन्मयान तनाज़ा खड़ा हो गया गैर मुल्की खबरसा अदारे के मताबिक अमरीकी वजीर दिफार मार्क एक्सपर ने एराफ में तायमनात पौजी अफसर के तनाज़े और अमरीकी सदर से मुखापत पर बहरी सरबरा रिचर्ड इस्पैंसर को उखड़े से हटा दिया अमरीकी नेवी अफसर एड़र्ड कैलगर को दाइश के 17 साला ने हत्य गैदी को खतल करने और उसकी लाश के साथ तस्वीर बनाने के मुखदमे का सामना था इस मौमले पर अमरीकी सदर ने मुदाखलत करते हुए एड़र्ड कैलगर की हमायत की जिसके रदे अमल में नेवल चीफ रिचर्ड इस्पैंसर ने ट्रॉम्प के खलाफ बयान दागा और कहा कि ट्रॉम्प केस में मुदाखलत से गुरेस करे उन्होंने ये भी कहा था कि ट्रॉम्प मिलिटरी केसिस में मदाखलत कर रहे हैं उन्हें नजम जब की समझबूच नहीं है रिचर्ड स्पैंसर के मताबिक किसी भी शिद्द पसंद के साथ इस तरहा तस्वीर बनाना फौजी फवाइद और जवाबित की खलाफ वर्जी है जिस पर डैवर्ड केलगर की तनजली की गई थी वो जीरे दिफा का बयान में कहना था कि नेवी के सरवरा ने जाती तोर पर वाइट हाउप से राफ्ता भी किया नेवल चीफ अपना इतमाद खो चुके हैं जबके फौच के बाद हलके जंगी जराइम के मुर्तकित सजाया आफिसर को माफ करने पर सदर टरंप पर शदीद तनकीद कर रहे हैं बहरी अफसर के खलाफ महकमेजाती कारवाई पर अमरीकी सदर डॉनलर्ड टरंप भी खुलकर सामने आ और नेवी अफसर की हिमारत की बादजा टरंप ने एडवर्ड केलगर को गुजिश्टा हफते दो तैयारियां दुनिया भर में धूम धाम से शुरू कर दी गई हैं अमरीकी सदर डॉनलर्ड टरंप के सदार टीमहल वाइट हाउस में भी क्रिसमस की मुनास्बत से क्रिसमस ट्री पहुचा दिया गया है अमरीकी रियासत पलसिनमेनिया के टाउन पिटमेंड से इस साड़े 18 फिट लंबे क्रिसमस ट्री को खुछूसी तोर पर काट कर घुड़ा गाड़ी में रखकर वाइट हाउस पहुचा दिया गया था जिसका इस तकबाल अमरीकी खातुने अवल मिलानिया ट्रॉंक ने किया इस क्रिसमस ट्री को वाइट हाउस में क्रिसमस की शांदार तकरीब की जीनत बनाने के निये सजाया चाएगा कुछ बात कर लेते हैं पासदाराने इंकलाब के सरबरा ने अमरीका, बर्तानिया, इसराईल और सौदी अरब पर बदमनी पहलाने का भी इंजाम आइट किया और कहा कि ऐसे कई अनासर को इरानी पोर्सिस ने हाला किया मजीद एहवाल इस रिपोर्ट में इरानी पासदाराने इंकलाब के सरबराने अमरीकाओ और उसके इतहादियों को रैड लाइन उबुर करने की सुरत में बरबात करने की ध्व्हं की देदी अरब खबरसाइदारे के मताबिक दारुल्वकूमत तहरान में एक रैली से खताब करते हुए पासदाराने इनकलाब के सरबरा जनल हुसेन सलीमी ने कहा कि अगर अमरीका और उसके इतिहादियों ने एरान की रेड लाइन को बूर किया तो हम उने बरबाफ कर देंगे पासदाराने इनकलाब के सरबराने अमरीका, बरतानिया, इस्वराईल और साओधी अरब पर बदमनी पहलाने का भी इल्जाम आईद किया और कहा कि ऐसे कई अनासिर को इरानी फोर्स इसने हलाक किया अरब खबर असाएदारे के मताबिक रैली में हजारों अफराद शरीक थे जिनोंने एरानी परचम लहराते हुई अमरीका और इस्राईल के खलाफ शदीद नारे बाजी की जब के बास शुरका ने अमरीकी परचम भी नजरे आतिश किये इसे के साथी टैक टीवी के पाकस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे टैक टीवी